देखो, कल मैंने जो आपको बताया था, वो बताया था रिडक्शन। और रिडक्शन में जो फ़र्स्ट पॉइंट था, वो था स्मेल्टिंग। स्मेल्टिंग का मतलब क्या होता है? जनरल अगर हम देखते हैं स्मेल्टिंग तो स्मेल्टिंग मीन्स होता है कि जिसमें हम रिडक्शन करते हैं किसके थ्रू? कार्बन के थ्रू, यानी कोल हो गया, कोक हो गया या सीओ हो गया। एल्युमिनियम को भी ले सकते हैं, लेकिन इसका एक अलग और नाम है, ठीक है। तो कल हम यहाँ तक पढ़े थे और कार्बन के बहुत सारे एग्जाम्पल हमने किए थे सी एंड सी ओ के। तो स्मेल्टिंग का मतलब क्या होता है कि जहाँ पे रिड्यूसिंग एजेंट कौन सा होगा, रिड्यूसिंग एजेंट होगा आपके पास इनमें से जो भी है, कार्बन हो गया, कोक, सी है, सी ओ है, ए एल है, उसे हम स्मेल्टिंग बोलेंगे। अब क्या होता है कि जो ये एल्युमिनियम है, इसका एक अलग से नाम दिया हुआ, इसीलिए हम कई बार इससे इसमें शो करते हैं, कई बार नहीं भी कर सकते, लेकिन इसको क्या है, अलग से नाम दिया हुआ है इसका, किसका, एल्युमिनियम का। तो इसे क्या बोलते हैं, देखो इसको कल मैंने आपको लिखाया भी था। तो ये पहला वाला क्लियर है, स्मेल्टिंग वाला। अगर लो टेम्परेचर हुआ, जनरली लो टेम्परेचर में जो बेस्ट रिड्यूसिंग एजेंट होता है वो जनरली सीओ होता है, और हाई टेम्परेचर होगा अगर, तो हाई टेम्परेचर में जो रिड्यूसिंग एजेंट होगा जनरली सी होगा, कार्बन। तो यहाँ पे ये इलिंगम डायग्राम से होता है जो इसके बाद बताया जाता है। तो ये क्लियर हुआ। आगे बढ़ जाऊँ इससे। स्मेल्टिंग, स्मेल्टिंग का मतलब क्या हुआ? स्मेल्टिंग का मतलब है कि जब रिड्यूसिंग एजेंट यानी आप रिडक्शन किसके थ्रू करोगे, कोक के थ्रू, कोल के थ्रू या सीओ के थ्रू, एल्युमिनियम भी इसमें इंक्लूड कर सकते हैं, दैट इज कॉल्ड स्मेल्टिंग। और एल्युमिनियम के लिए एक स्पेशल भी नाम दिया होता है और कई बार उसको पूछा होता है आपके पास। तो ये सेकंड पॉइंट आते हैं हम, जब क्या होगा, रिडक्शन किसके थ्रू होगा, जो रिडक्शन होता है वो किसके थ्रू होगा, एल्युमिनियम के थ्रू होता है। तो इसके दो नाम है, एक इसे कहते हैं थर्माइट प्रोसेस, ये वेल्डिंग में काम आती है, इसमें हीट निकलती है, और ये क्लास टेंथ में भी पढ़ा आपने कि थर्माइट प्रोसेस में वेल्डिंग होता है, जो रेलवे के जो पटरियां होती हैं उसे जो ज्वाइन करते हैं हम, वो इसी प्रोसेस के थ्रू करते हैं। क्यों? क्योंकि इससे बहुत ज़्यादा हीट रिलीज होती है। थर्माइट प्रोसेस है, या इसको एक और नाम देते हैं गोल्ड स्मिथ एल्यूमिनो थर्मिक प्रोसेस। तो इन दोनों में से कई बार किसी भी नाम से कह सकता है। तो इन दोनों का मतलब क्या हुआ? इन दोनों का मतलब सिर्फ यही है कि जब आप क्या करोगे, रिडक्शन करेंगे हम किसके थ्रू, बाई एल्युमिनियम। ठीक है, जब रिडक्शन किसके थ्रू हो जाएगा, एल्युमिनियम के थ्रू हो जाएगा, तो उसी को हम क्या कहेंगे, थर्माइट प्रोसेस कहेंगे। ठीक है, जब, अ, जो रिडक्शन है वो किसके थ्रू होगा, एल्युमिनियम के थ्रू, इसी को हम कहते हैं थर्माइट प्रोसेस। इसमें कोई डाउट किसी को बताओ?
सर एक बार दोबारा बता दो मैं नेट
जो हाँ, क्या कह रहे हो?
एक बार दोबारा बता दो मैं नेट की प्रॉब्लम आ गई थी कोई।
ओके, तो देखो एल्युमिनियम जो होता है, अगर वहाँ पे, अ, रिड्यूसिंग एजेंट होता है, अगर जो एल्युमिनियम होता है तो उसे कहते हैं थर्माइट प्रोसेस, या एक और नाम है इसका gold Smith, अ, gold Smith alumino thermic process. ये साइंटिस्ट का नाम है जिसने इसको दिया था, इसीलिए उसका नाम रखा है। अब इसमें क्या होता है कि जो रिड्यूसिंग एजेंट होता है, रिड्यूसिंग एजेंट होता है जो, वो एल्युमिनियम होता है, यानी एल्युमिनियम के थ्रू रिडक्शन होता है, तो इसी को कहते हैं थर्माइट प्रोसेस। ठीक है, द प्रोसेस इन विच या the reduction in which, uh, aluminium is act as a reducing agent, जिसमें एल्युमिनियम होता है जो रिड्यूसिंग एजेंट की तरह वर्क करता है। और ये वेल्डिंग में भी काम आता है, ध्यान रखना। ये क्लास टेंथ में क्वेश्चन पूछा था आपको कि जो रेलवे ट्रैक होते हैं उसमें जो वेल्डिंग होती है तो उसमें कौन सी प्रोसेस यूज होती है। ठीक है, इसमें यही थर्माइट प्रोसेस होती है। और क्यों होती है? क्योंकि इससे क्या होता है, large amount of heat produce होती है, इससे लार्ज अमाउंट ऑफ हीट निकलती है और उससे एक हार्ड सब्सटेंस बनता है A L two O three, और वो वेल्डिंग में काम आ जाता है रेलवे ट्रैक में। ठीक है, अब इसकी, अ, रिएक्शन मैं आपको बता देता हूँ। पहले किसके, अ, जो ऑक्साइड है उसे रिड्यूस करता है, सी आर, दूसरा एफ ई, तीसरा एम एन, चौथा एस आई। इनके अगर ऑक्साइड होंगे तो उसे चेंज कर देगा, और एल्युमिनियम जो पाउडर है वो किसमें चेंज हो जाएगा, ए एल थ्री प्लस में, या फिर हम इसे कहें A L two O three. Fix है कि ये इसी में चेंज होगा। ठीक है, अब आयरन के केस में ऐसा होता है, उसे कहते हैं हम वेल्डिंग के लिए जो काम आता है वो आयरन के केस में, देखो एल्युमिनियम है, आयरन ऑक्साइड होता है, ठीक है, आपने इसके साथ इसको हीटिंग करी, अब क्या बनेगा, A L two O three बनेगा और आयरन अलग हो जाएगा। तो आयरन को आप अलग से निकाल लोगे रिडक्शन करके, ठीक है, और ये बनता है। तो ये किसके लिए यूज होता है, वेल्डिंग के लिए। वेल्डिंग करने के लिए किसमें, रेलवे को ज्वाइन करने के लिए, जो रेलवे ट्रैक होते हैं उसको ज्वाइन करने के लिए वेल्डिंग में काम आता है। तो यहाँ पे बहुत अमाउंट ऑफ हीट क्या होती है, रिलीज होती है। यहाँ पे डेल एच नेगेटिव होता है, यानी कि large amount of heat release होगी और एक हार्ड सबस्टेंस बन जाता है, जिसलिए वेल्डिंग में काम आता है रेलवे ट्रैक में, ठीक है। तो एल्युमिनियम के केस में। दूसरा देखो एग्जाम्पल सी आर का, तो सी आर के केस में क्या होगा, C R two O three, इसको फिर एल्युमिनियम से करोगे आप, तो जैसे आपने देखा सी आर है तो ये प्रोडक्ट बनेगा ही बनेगा, देखो A L two O three plus C R, ठीक है। अब इसमें क्या होगा, ऐसा होता है कि वेल्डिंग अगर आप कर रहे हो तो इसमें ज्यादा हीट किससे निकलती है और हार्ड किससे बनता है, ठीक है। इसमें ये डिपेंड करता है कि जैसे हमने रेलवे ट्रैक है, अब हमें पता है कि रेलवे के लिए आप कोई गलती नहीं कर सकते हो, ठीक है, तो उसमें ये हार्ड बन जाता है। ये जब आप वेल्डिंग करोगे A L two O three से तो ये हार्ड होता है, ताकि वहाँ पे जो ज्वाइंट होगा वो स्ट्रांग होगा, टूटेगा नहीं। अदरवाइज क्या होगा, वो अगर टूटेगा तो बहुत ज्यादा हार्मफुल कर सकता है, इसीलिए उसमें हार्ड मटेरियल होता है और वेल्डिंग होनी चाहिए बहुत स्ट्रॉन्ग क्वालिटी की। अगर वैसे लोगे तो इतनी बड़ी ट्रेन उससे अगर पास आउट हो रही है तो वो तो वैसे ही टूट जाएगी कोई चीज। तो उसमें जो चीज ज्वाइंट करेगा उससे वो क्या होगा, स्ट्रॉन्ग हार्ड होना चाहिए बहुत ज्यादा, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ, ये ज्यादा हार्ड होगा as compare to this one, ठीक है, तभी हम इसकी वेल्डिंग करना स्टार्ट कर देते हैं। अब देखो एल्युमिनियम है, अगर इसमें हमने सी आर टू ओ थ्री डाला तो हमारा काम क्या है, सी आर को अलग करना, तो हमने सी आर को अलग कर दिया और इसमें बन गया A L two O three. तो पहला मैंने एग्जाम्पल किसका बताया आपको, आयरन का। दूसरा सी आर क्रोमियम का। तो क्रोमियम में देखो रिएक्शन क्या है, आंसर एक ही आना, देखो A L two O three सब में बनेगा और मेटल अलग हो जाएगा, चाहे कोई यहाँ पे कोई भी कंपाउंड होगा। जैसे तीसरा मैंने कहा आपको A L plus M N three O two, ये तो ऑक्साइड होगा ना, क्योंकि आपको तो ऑक्साइड मिलेगा। अब आपको ऑक्साइड को चेंज करना है किसमें, मेटल में। तो आपको जो ये प्रोडक्ट है वो फिक्स है, देखो A L two O three बनेगा, ए एल किसमें चेंज हो जाएगा, A L two O three में, और एम एन किसमें चेंज हो जाएगा, ये M N three O four M N में चेंज हो जाएगा। बाकी हम बैलेंस कर सकते हैं इसको, लेकिन हमें क्या मिल गया, मैग्नीज मिल गया यहाँ से एल्युमिनियम के थ्रू।
और जो इसमें फोर्थ एग्जांपल है वो है एस आई ओ टू का, S I O two. Product same बनेगा, प्रोडक्ट में कोई चेंज नहीं करना है। देखो A L two O three रहेगा ही रहेगा, इसमें एस आई को बाहर निकाल दो तो प्लस एस आई। बस आपको ये ध्यान रखना है कि जो थर्माइट प्रोसेस है वो भी स्मेल्टिंग में आती है और वो किस किस मेटल को अलग करती है। जो कार्बन है वो किससे अलग करती है, ए एल किसको अलग करती है, और बाकी और मेथड है। तो ये समझ में आया thermite process reduction, uh, by A L aluminium, clear है? ओके। अब देखो क्या होता है कि जो भी प्रोसेस है इसको थोड़ा सा आपको लर्न भी करना पड़ेगा, क्योंकि, अ, इसमें ये लर्निंग पोर्शन है, इसमें क्वेश्चन आएँगे, आसान से क्वेश्चन आते हैं, हार्ड क्वेश्चन कभी नहीं पूछा जाता है। ये स्कोरिंग है, चाहे आप कॉम्पिटेटिव लेवल में देखो तो इसमें अब मैं एडवांस भी क्वेश्चन दिखाऊँगा आपको तो वो भी आप कर दोगे। अगर मैंने चैप्टर आपको पूरा बता दिया और मैं वो क्वेश्चन दूँगा तो वो क्वेश्चन आपको आता होगा, मतलब। तो जो, अ, क्वेश्चन का लेवल है इसमें वो हार्ड नहीं आता है कभी भी, आसान से ही क्वेश्चन पूछा जाता है इसमें, ठीक है। अब रिडक्शन का तीसरा टाइप मैं आपको बताता हूँ, auto reduction. Auto reduction, auto का मतलब आपको पता है कि अपने आप ही रिडक्शन हो रहा है, यानी यहाँ पे इसे कह सकते हैं self reduction. Self reduction, self reduction क्या होता है? A process, a process in which, in which sulphide ore, sulphide ore of less electropositive, electropositive metal, electropositive metal are heated. ये फिर आ गया, इसको हटा देता हूँ मैं। ऑटो रिडक्शन का मतलब होता है जिसमें अपने आप ही रिडक्शन हो जाता है, ऑटो रिडक्शन। तो ऑटो रिडक्शन में अपने आप रिडक्शन होगा, थोड़ा सा इसकी डिफाइन चेंज है, लेकिन, अ, जो चीजें हैं वो सेम हो जाती है। A process in which sulphide ore, sulphide ore of less electropositive. अब लेस इलेक्ट्रोपॉजिटिव कौन होते? नीचे वाले जो लेस इलेक्ट्रोपॉजिटिव में कौन कौन से आ जाएँगे? देखो कॉपर आ जाता है, एच जी आ जाता है, मरकरी और लेड। ध्यान रखना ये तीनों ही आते हैं जिनका ऑटो रिडक्शन हो जाता है। आर हीटेड, आर हीटेड, ठीक है, आप इनको हीटेड करते हो in the presence of air, presence of air, ठीक है। सल्फाइड और है, जैसे मैंने कहा सी यू, सी यू का सल्फाइड हो जाएगा सी you to S. तो इसमें रोस्टिंग नहीं होती, ध्यान रखना। मैंने आपको बताया था कि इसमें रोस्टिंग नहीं होगी, पार्शियल रोस्टिंग होती है। एच जी के लिए क्या होगा? एच जी एस हो जाएगा। पीबी के लिए क्या होगा? पीबी एस हो जाएगा। तो इस केस में क्या होगा? ऑटो रिडक्शन हो जाएगा, इसमें अपने आप ही रिडक्शन हो जाता है इनका, ठीक है। इसमें आपको रिडक्शन करने की जरूरत नहीं है। तो ये समझ में आ गया आपको कि जो प्रोसेस होगी सल्फाइड ओर का, लेस इलेक्ट्रोपॉजिटिव, देखो ये हाइड्रोजन से नीचे होते तीनों के तीनों, यानी इनकी, अ, जो रिएक्टिविटी होती है वो बहुत कम होती है। तो लेस इलेक्ट्रोपॉजिटिव नेचर या लेस रिएक्टिव वाले इसमें आ जाते हैं, और वो तीन है हमारे पास, C U, H G and P B, इनके सल्फाइड। तो इसमें क्या होता है, पार्शियल, पार्शियल रोस्टिंग होती है। उसको हम जैसे रोस्टिंग के लिए मैंने आपको कहा था कि सल्फाइड होना जरूरी है, ठीक है। रोस्टिंग के लिए क्या होता है, सल्फाइड होना जरूरी होता है, लेकिन इसमें क्या होता है, रोस्टिंग नहीं होती है, इसमें सीधा रिडक्शन एक साथ हो जाता है। आपने हीट दी ऑक्सीजन के साथ, आप सोचोगे इसका रिडक्शन होगा, लेकिन होता नहीं है। देखो एग्जाम्पल के थ्रू बताता हूँ, जैसे लेड है पीबी, इस केस में क्या होगा, पहले लेड सल्फाइड लिया आपने और आप सोचोगे मैंने रोस्टिंग करी, रोस्टिंग मतलब O2 के साथ रिएक्शन करवा दी, ऑक्सीजन के प्रेजेंस में हमने हीटिंग करी, क्या बन जाएगा ये two P B O plus S O two, S O two gas निकल जाती है। अब होगा क्या, देखो कि ये अपने आप ही ऑटोमेटिकली, आपने सोचा ये रिडक्शन वो रोस्टिंग करवा दी हमने, लेकिन यहाँ पे रोस्टिंग नहीं होगी, यहाँ पे सीधा क्या हो जाएगा, ये पीबीएस और पीबीओ ये दोनों आपस में क्या होंगे, कंबाइंड हो जाएँगे, ठीक है। ये दोनों आपस में क्या होके कंबाइंड होके फाइनल क्या बना देंगे, पीबी बना देंगे। तो यहाँ पे क्या होता है, ऑटो रिडक्शन हो जाता है। यानी जो हम रिडक्शन की स्पेशल प्रोसेस कर रहे हैं कि रिडक्शन कार्बन के थ्रू होगा, एल्युमिनियम के थ्रू हो रहा है, कोई और मेथड के थ्रू कर रहे हैं, तो यहाँ पे कोई भी रिड्यूसिंग एजेंट की जरूरत नहीं है, ध्यान रखना। इसमें रिड्यूसिंग एजेंट की जरूरत नहीं है, ये अपने आप ही क्या हो जा रहा है, रिडक्शन हो जा रहा है।
तो रिड्यूसिंग एजेंट यहाँ पे जरूरत नहीं है, ठीक है। तो ये एग्जाम्पल है किसका, लेड का, ध्यान रखना लेड। तो हमने क्या किया, इसे कहते हैं पार्शियल रोस्टिंग होना। रोस्टिंग के साथ साथ क्या भी हो गया, रिडक्शन भी अपने आप हो गया, हमें लेड मिल गया। तो पहला एग्जाम्पल है PbS plus O2 gives PbO plus SO2। फिर PbS और PbO आपस में कंबाइन होंगे और, अ, लेड अलग हो गया और SO2 gas यहाँ से बाहर हो जाएगी। तो पहला एग्जाम्पल है। दूसरा मैंने आपको बताया था कॉपर का एग्जाम्पल। कॉपर का देखते हैं, देखो Cu2S, इसे बैलेंस कर लेना बाद में, O2 gives, तो इसको इससे मिलके क्या बनता है, कॉपर ऑक्साइड, और SO2 gas release हो जाएगी। फिर क्या होगा देखो, फिर Cu2S और ये देखो ये वाला और ये वाला, ये दोनों आपस में कंबाइंड हो जाते हैं। फिर क्या बनेगा, कॉपर अलग हो जाएगा और SO2 अलग हो जाएगी। तो ये, ये अलग हो गया ऑटोमेटिकली, इसमें रिड्यूसिंग एजेंट की हमें जरूरत नहीं पड़ी है। तो इसे कहते हैं ऑटो रिडक्शन, अपने आप ही रिडक्शन हो गया। और यहाँ पे जो कॉपर बनता है इसे कहते हैं ब्लिस्टर कॉपर, ब्लिस्टर कॉपर, जिसमें जो SO2 की प्रेजेंस में होता है लगभग 98 पॉइंट, अ, समथिंग इतना प्योर होता है। ये जो अभी बनेगा ये भी काफी प्योर होता है, उसे कहते हैं ब्लिस्टर कॉपर, ठीक है। तो ये सेकंड पॉइंट है कॉपर का। तो इसमें भी कोई रिड्यूसिंग एजेंट की जरूरत नहीं पड़ी। हमने रोस्टिंग के लिए क्या किया, अ, ऑक्सीजन पास करके हीटिंग करी, और हीटिंग करने के बाद क्या हुआ, आपको सीधा कॉपर मिल गया। हमें ऑक्साइड में चेंज नहीं हुआ, ये, ये ऑक्साइड जैसे ही बना इसने फिर इसके साथ कंबाइन किया और फाइनली आपको कॉपर मिल गया। तो रिडक्शन नहीं होगा तो उसे कहते हैं ऑटो रिडक्शन। एक और एग्जाम्पल है इसमें तीसरा, एच जी वाला, H G S plus O two, इसमें क्या बनेगा, H G O plus S O two. अब आपको पता है पहला ये वाला लेंगे, दूसरा ये लेंगे, अब ये दोनों आपस में कंबाइंड हो जाएँगे, H G S plus H G O, तो क्या बनेगा, एच जी हो जाएगा अलग और एस ओ टू अलग हो जाएगा। तो ये तीनों एग्जाम्पल हैं किसके, ऑटो रिडक्शन के। तो ऑटो का मतलब ऑटोमेटिकली हो गया, यानी रिड्यूसिंग एजेंट की हमें जरूरत नहीं है यहाँ पे। और ये सल्फाइड के केस में होता है, तीन सल्फाइड है इसमें, कॉपर, एच जी और पीबी। क्या होगा प्रभु, ठीक है, एच जी, सी यू और पीबी। तो इन तीनों के केस में क्या होता है, ऑटो रिडक्शन होता है, और ये लीस्ट रिएक्टिव वाले होते हैं। तो ये समझ में आ गया आपको? रिप्लाई करके बता दो मुझे।
या ये लर्निंग पोर्शन है। ओके श्रुति, हेमंत, ये लर्निंग पोर्शन है और आ, इसको याद ही करना पड़ेगा। इसके बाद आता है इसमें हाइड्रोमेटलर्जी। हाइड्रोमेटलर्जी वैसे METALLURGY के टाइप्स में भी आ जाता है वो, इसको आगे भी बताऊँगा मैं, और अभी भी देख सकते हो आप, दोनों में है ये। इसमें क्या होता है, एजी और एयू के लिए जो मैंने आपको बताया था, मैक आर्थर फॉरेस्ट था, साइनाइड प्रोसेस था, वही चीज है इसमें। पहले हम क्या करते हैं, फर्स्ट पॉइंट हम क्या करते हैं, डिसॉल्व करते हैं उससे, dissolve in suitable solvent. Suitable solvent में हम इसे डिसॉल्व करेंगे। उसके बाद क्या करते हैं हम उसे, उसे रिएक्ट करते हैं, react with more electropositive metal, more electropositive metal. तो ज़्यादा इलेक्ट्रोपॉजिटिव मेटल होता है, जनरली हम यहाँ पे जिंक लेते हैं, तो इससे इसको रिएक्ट करेंगे, ठीक है। तो ये रिएक्शन मैंने आपको बताई थी, एक बार मैं फिर रिपीट कर देता हूँ, वो हाइड्रोमेटलर्जी में भी आएगा। Na देखो इसके लिए होता है, सिल्वर एंड गोल्ड के लिए होता है। अगर मैं सिल्वर के लिए बोल रहा हूँ, पहले सिल्वर, तो आपने सिर्फ क्या करना है, यहाँ पे एजी लिख दो बस, बाकी सब सेम है, यहाँ कोई चेंज नहीं है। देखो अब क्या होगा, इसको किसके साथ रिएक्शन कराएँगे, जिंक के साथ, तो डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन हो जाती है। ये मोर रिएक्टिव होता है, इलेक्ट्रोपॉजिटिव का मतलब रिएक्टिव, मोर रिएक्टिव या इलेक्ट्रोपॉजिटिव नेचर होता है। तो जिंक का ज्यादा इलेक्ट्रोपॉजिटिव होता है या ज्यादा रिएक्टिव होता है, तो जिंक किसको हटा देगा, एजी को यहाँ से हटा देगा, और ये बन जाता है N A two Z N C N का फोर, और यहाँ से एजी बाहर हो जाता है। तो एजी को हम डिस्प्लेस कर देते हैं यहाँ से, तो ये भी हाइड्रोमेटलर्जी में आ जाएगा। दूसरा गोल्ड का है, जहाँ पे हम क्या करते हैं, जैसे ए जी की जगह पे हमने क्या लिख लिया, ए यू लिख देंगे बस, बाकी सारी रिएक्शन लगभग सेम है। और इसको हम रिएक्ट करते हैं जिंक के साथ, तो प्रोडक्ट भी लगभग सेम बनता है, N A two Z N C N का फोर, और गोल्ड यहाँ से बाहर हो जाएगा। तो इसे कहते हैं हाइड्रोमेटलर्जी। तो हाइड्रोमेटलर्जी का मतलब होता है कि सबसे पहले हम उसको डिसॉल्व करते हैं किसी सुटेबल सॉल्वेंट के साथ, और फिर उसे रिएक्ट कर देते हैं मोर इलेक्ट्रोपॉजिटिव मेटल के साथ। तो इस प्रोसेस को हम कहते हैं हाइड्रोमेटलर्जी। और इसका एग्जाम्पल कौन सा है, गोल्ड एंड सिल्वर। ठीक है, तो इसमें कोई प्रॉब्लम किसी को?
रिप्लाई करो yes no
No sir.
Okay तो ये है हाइड्रोमेटलर्जी, याद रखना आपने। छोटा सा ही चैप्टर है, बड़ा नहीं है। अब इसमें आता पायरोमेटलर्जी, पायरो पायरो मेटलर्जी तो पायरो पायरो जहाँ पे भी वर्ड आएगा तो पायरो का मतलब होता है हीटिंग से, ध्यान रखना। पायरो का ही मतलब है हीटिंग। और METALLURGY तो आपको पता ही है, यानी कि यहाँ पे क्या होगा, एक्सट्रैक्शन ऑफ मेटल हो जाएगा, एक्सट्रैक्शन ऑफ मेटल हो जाएगा यूजिंग हीट। हमने हीट को यूज करके क्या करना है, मेटल को एक्सट्रैक्ट करना है, उसे कहते हैं पायरो मेटलर्जी। एग्जाम्पल के लिए जैसे एच जी ओ है, इसको हमने हीटिंग किया तो ये बन जाएगा H G plus O two. मतलब हम इसको ऐसे भी कर सकते हैं, वैसे भी कर सकते हैं, तो जैसा आपको सही लगता है। सेकंड ए जी के केस में भी यही होता है, एच जी ए जी, इसको भी हीटिंग करिए आपने तो एच ए जी अलग हो जाएगा, ऑक्सीजन बाहर हो जाएगा। ऐसी तीसरा एग्जाम्पल है गोल्ड का, गोल्ड है ए you to ओ, या कई बार लिखा होता है ऐसे ए you to O three, एक ही बात है। यहाँ पे इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस वन होती है और यहाँ पे प्लस थ्री होती है, तो प्लस थ्री ज़्यादा स्टेबल माना जाता है, लेकिन यहाँ पे दोनों में एक ही जैसी रिएक्शन हो रही है। तो हीटिंग करेंगे तो क्या होगा, ए यू बाहर हो जाएगा, ऑक्सीजन अलग हो जाएगा, तो ये मेटल आपको मिल जाएगा। और हमने किससे किया, हीटिंग करके। ये जो ट्रायंगल है इसका मतलब है हीटिंग करना, तो ये उसका साइन है। जब हम एक्सट्रैक्शन कर रहे हैं या रिडक्शन कर रहे हैं, देखो ये रिडक्शन में पढ़ रहे हैं, रिडक्शन का मतलब रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन। तो जब हमने ये स्टेज तक आते आते जितने भी एलिमेंट होंगे उसको हम ऑक्साइड में चेंज कर देंगे। अब ऑक्साइड से आगे बढ़ना है हमने कि रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन, तो ये चीज का ध्यान रखना है आपने। जो ये स्टेज पहुँचे हम लोग, यहाँ पे हर एक चीज क्या होगी, जनरली ऑक्साइड फॉर्म में होगी, ठीक है। तो ऑक्साइड के लिए हम क्या करेंगे कि जो ये ऑक्साइड है इसको हीटिंग किया आपने तो ऑक्सीजन इससे बाहर हो जाएगी और आपको क्या मिलेगा, ये CRUDE METAL मिल जाएगा या इम्प्योर मेटल। अभी भी ये प्योर नहीं है, इम्प्योर है। तो ये होगी आपकी पायरो मेटलर्जी। तो पायरो में किसी को कोई problem, any doubt in pyrometallurgy?
No sir.
Okay, तो देखो इसके बाद है आपके पास एक और है रिडक्शन, इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन। अब देखो मैंने ये वर्ड आपको समझाया हुआ है, इसका मतलब कोई बता सकता है मेरे को क्या होता है? इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन, इलेक्ट्रोलाइटिक का मतलब क्या हो गया, क्या करेंगे हम जिससे रिडक्शन होगा?
Reduction with electricity.
हाँ क्या कह रहे हो सुमित?
Reduction with the help of electricity.
हाँ बिल्कुल सही कहा आपने। और इसके अलावा एग्जाम्पल है आ, श्रुति, वेरी गुड। तो इसमें ध्यान रखना जहाँ पे भी इलेक्ट्रो वर्ड आ गया, देखो ये कुछ मीनिंग होती है जो आपको बार-बार हम रिपीट करते हैं ताकि आपको ध्यान आ जाए। इलेक्ट्रो का मतलब क्या हुआ? इलेक्ट्रिसिटी। जहाँ पे हम इलेक्ट्रिसिटी देंगे और रिडक्शन हो जाएगा, उससे हम कहेंगे इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन। इलेक्ट्रो कहीं पे भी वर्ड आ गया, इसका मतलब वहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी यूज हो रही है, ठीक है। तो ये उसके कोड पॉइंट है। और रिडक्शन का मतलब आपको पता ही है कि रिडक्शन का मतलब रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन या एडिशन ऑफ हाइड्रोजन। तो यहाँ पे तो हमने सबको ऑक्साइड में ले गए थे। अब होता क्या है यहाँ पे थोड़ा सा, ये थोड़ा सा हटके है। पहली चीज क्या होता है, ये किसके लिए एप्लीकेबल होता है? ये उनके लिए एप्लीकेबल होता है जो हाईली रिएक्टिव होते हैं, क्योंकि इसमें इलेक्ट्रिसिटी होती है तो खर्चा बहुत आता है, तो वैसे चीज का जिनका आपको फायदा होगा। और दूसरी हाईली रिएक्टिव जो मेटल्स होते हैं उसके लिए हम इसे यूज करते हैं, जैसे एल्कली मेटल हो गए, एल्कलाइन अर्थ मेटल हो गए, alkali and alkaline earth metal हो गए। जो भी आपने रिएक्टिविटी सीरीज में देखा होगा जेड एन के ऊपर, देखो आपको मैंने तीन कैटेगरी में डिवाइड कर दिया था, ठीक है। ये इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो जो जेड एन से अबव होगा, देखो इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज में क्या था, लिथियम के बाबा सरदार काका नाना मांगे आलू पानी में मैंने जिंदा करो। तो इससे देखो, इससे जो अबव होंगे यहाँ से अबव, ये हम मानते हैं, इसको हटा दो, इसको ये मानते हैं हम कि ये हाईली रिएक्टिव होते हैं, ये ज्यादा रिएक्टिव होते हैं। तो जो ये ज्यादा रिएक्टिव होते हैं इसके लिए हम कौन सा प्रोसेस यूज करेंगे रिडक्शन करने के लिए? इलेक्ट्रोलाइटिक रिफाइनिंग को, सॉरी इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन यूज करेंगे। तो रिडक्शन हम किसके केस में करेंगे? जो हाईली रिएक्टिव मेटल्स हैं उसके लिए हम यूज करते हैं इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन, ध्यान रखना। और उसके बाद मिडिल जो था, मीडियम वाले जो क्या थे, मॉडरेट रिएक्टिव थे, उसके लिए कार्बन एंड सीओ यूज कर रहे थे, एएल भी बीच में आ जा रहा था सीआर वगैरह के लिए, ठीक है। तो ये स्मेल्टिंग वगैरह आ गया था। फिर लीस्ट वाले के लिए जो सबसे कम थे उसके लिए कौन सा आ गया था, ऑटो रिडक्शन या पायरो वाला, ऑटो रिडक्शन या, आ, पायरो METALLURGY या हाइड्रोमेटलर्जी, ये लीस्ट वाले के काम आते हैं। जो लीस्ट वाले हैं उनके लिए ये वाला मेथड यूज होगा, जो बीच वाले थे आपका उसके लिए स्मेल्टिंग यूज हो जाएगी, और जो हाईली रिएक्टिव है उसके लिए कौन सा यूज होगा, उसके लिए होगा इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन। ठीक है, इसलिए ध्यान रखना रिडक्शन की कैटेगरी को मैं आपको फिर से बता देता हूँ। हाईली रिएक्टिव है जो टॉप में है उसके लिए इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन का यूज हो जाएगा, और जो मॉडरेट वाले थे, जो मीडियम थे, जेड एन से आगे कॉपर तक के, इसके लिए यूज हो जाता है जनरली कौन सा, स्मेल्टिंग, जिसमें सब आ जाते हैं, सी, सी ओ, एल्युमिनियम तीनों आ जाते हैं। उसके बाद फिर लीस्ट वाले के लिए क्या होगा, ऑटो रिडक्शन हो गया या पायरो वाला हो गया, ठीक है, हाइड्रो वाला हो गया, ये लीस्ट के लिए काम करते हैं जो लीस्ट रिएक्टिव होते हैं। इस तरीके से इसे कैटेगराइज वाइज कर दिया अलग अलग। अब इसमें होता क्या है, देखो जो आपने इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में पढ़ा है वही होगा बस, उसमें कोई फर्क नहीं होने का। इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन में कुछ भी फर्क नहीं होने का। जो आपने किसमें पढ़ा हुआ है, इलेक्ट्रोलाइटिक केमिस्ट्री में, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में, वही होगा। जैसे हमने कोई भी मेटल ले लिया, NaCl ले लो, ठीक है, या कोई भी जैसे Na reactive है, ये वाला पोर्शन कुछ भी होगा इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। क्यों? क्योंकि जब भी आप इसे ब्रेक डाउन करोगे तो ये किसमें टूटेगा, Na plus में और यहाँ Cl minus में। ऑक्सीजन होगा तो O में टूट जाएगा और कोई फर्क नहीं पड़ने का। ठीक है, MgCl2 है तो ये किसमें टूटेगा, Mg plus में और Cl minus में, इसके दो हैं। अब आप ये बताओ कि ये किस डायरेक्शन में जाएगा, एनोड में जाएगा या कैथोड में जाएगा? ये कहाँ पे डिपॉजिट होगा? जो मेटल है वो डिपॉजिट कहाँ पे होगा, एनोड में या कैथोड में? बताओ। ये इलेक्ट्रोलाइटिक सेल वाला जो प्रोसेस है वो सेम वही डायग्राम इसमें बना सकते हो आप। नो आंसर। जो क्वेश्चन है हेमंत ने सही आंसर दिया है। क्वेश्चन ये है कि जो ये मेटल है, जैसे ये Na plus है या Mg2 plus है, तो ये कहाँ जाएगा, किस जगह डिपॉजिट होगा, एनोड की साइड या कैथोड की साइड? आपको डायग्राम से भी बता देता हूँ। चलो, जैसे ये है डायग्राम, आपने क्या किया, इस सेल बनाया, इसमें क्या किया, इलेक्ट्रोड फिट कर दिए एक, और दूसरा इलेक्ट्रोड ये ये फिट कर दिया आपने। अच्छा आंसर देख लेता हूँ पहले। अंबिका यामिनी राइट आंसर है।
ठीक है, अब आपने क्या किया, यहाँ से इसको बैटरी लगा दी। देखो जो सेल में आपने किया था वही करना है, कोई अलग से नहीं कर रहे हम लोग। ये हो गया, ये बैटरी लग गई, ठीक। इसमें से जो बड़ा साइन है ये प्लस वाला होता है, इसे कहते हैं एनोड। जो ये छोटा साइन है उसे कहते हैं नेगेटिव वाला, इसे कहेंगे कैथोड। ठीक है, अब जिसका रिडक्शन करना है उसे मैं यहाँ फिल कर दूँगा। सपोज मैंने यहाँ पे लिख दिया मॉल्टन NaCl, तो आपको पता है इलेक्ट्रिसिटी की प्रेजेंस में क्या होगा, ये इलेक्ट्रोलाइट हम यूज करते हैं तो ये आयंस में टूट जाएगा, Na plus और Cl minus में। तो जो ये सॉल्यूशन है, तो जैसे आपने इसमें NaCl रखा था, ये टूट जाएगा Na plus Cl minus में। अब आपको पता है अगर चार्ज होगा तभी तो टूटा हुआ है। अब ये Na plus cathode की तरफ मूव करेगा या एनोड की तरफ मूव करेगा, क्वेश्चन ये था। अब बताओ और आंसर, तीनों ने सही आंसर दिए हैं। इसके अलावा और कोई आंसर? अंबिका, यामिनी और श्रुति ने सही आंसर दिया है, हेमंत ने सॉरी। और इसके अलावा ये जो प्लस है, हाँ श्रुति राइट आंसर है। तो जो मेटल है वो कहाँ डिपॉजिट होगा? देखो पूरी इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में जो इलेक्ट्रोलाइटिक सेल है उसमें हमने चीज पढ़ी है। तो इसका आंसर क्या होगा, जो प्लस चार्ज है वो माइनस की तरफ जाता है, यानी ये किधर जाएगा, कैथोड में। तो जो भी मेटल है वो कहाँ डिपॉजिट होते जाएँगे, कैथोड में। तो मुझे यहाँ पे ये जो सोडियम मेटल होगा यहाँ डिपॉजिट हो जाएगा, कहाँ पे, कैथोड में। तो जितने भी मेटल होंगे, चाहे वो M G C L two हो, कोई भी मेटल अगर आपने लिया है तो वो मेटल कहाँ पे डिपॉजिट हो जाएगा, आ, ये कैथोड में डिपोजिशन होगा। प्रोसेस वही है, देखो इसीलिए कहते हैं कि जैसे हम लोग आगे पढ़ रहे हैं वो चीज पीछे दोबारा रिपीट होती है, जो पीछे पढ़ी है वो आगे रिपीटेशन होता है उसका। तो ये सेल वही है, देखो कोई चेंज नहीं है उसमें, सब कुछ सेम रहेगा। सिर्फ हमने क्या किया कि इलेक्ट्रिसिटी जैसे ही पास करेंगे, इलेक्ट्रिसिटी पास होने से क्या होगा, जो भी इसमें इलेक्ट्रोलाइट रखा होगा वो दो पार्ट में कन्वर्ट हो जाएगा, एक प्लस में दूसरा माइनस में। जो प्लस वाला है वो माइनस की तरफ जाएगा यानी कैथोड की तरफ मूव करेगा, और जो माइनस वाला है वो प्लस की तरफ मूव करेगा यानी एनोड की तरफ। तो हमें माइनस से कोई मतलब नहीं है क्योंकि हमें तो मेटल चाहिए। तो मेटल क्या है, सोडियम है या एमजी है, क्योंकि इसके लिए कौन यूज होते हैं, जो हाईली रिएक्टिव मेटल है। और मेटल कहाँ पे डिपॉजिट होंगे, तो ध्यान रखना इसमें कि जो मेटल होगा वो कहाँ डिपॉजिट होगा, वो डिपॉजिट हो जाएगा ऑलवेज कैथोड में। क्यों? क्योंकि मेटल पॉजिटिव चार्ज है, तो पॉजिटिव हर हमेशा किधर की तरफ जाएगा, नेगेटिव साइन की तरफ। इसीलिए जितने भी मेटल हमें मिलेंगे वो कहाँ मिलेंगे, कैथोड में मिलेंगे। तो इस प्रोसेस को हम कहते हैं इलेक्ट्रोलाइटिक REDUCTION।
तो ये समझ में आया आप लोगों को? इलेक्ट्रोलाइटिक REDUCTION क्या क्या ध्यान रखना है? देखो इलेक्ट्रोलाइटिक REDUCTION है जो इलेक्ट्रोलाइटिक REDUCTION पहला, ये किस तरीके के मेटल के लिए यूज होता है, पहला क्वेश्चन है। अब आंसर बताओ मुझे जरा एक एक करके कि जो इलेक्ट्रोलाइटिक REDUCTION है वो किस तरह के मेटल के लिए यूज होगा। हाँ हेमंत, श्रुति राइट आंसर है। जो इलेक्ट्रोलाइटिक REDUCTION है वो किस तरीके के मेटल के लिए यूज होगा, तो इसका आंसर है हाईली रिएक्टिव। पहला क्वेश्चन हो गया। दूसरा क्वेश्चन है इसमें कि जो मेटल होगा वो कहाँ डिपॉजिट होगा, ये तो आपने आंसर बता दिया था इसमें कैथोड पे, ठीक है। इसमें क्या होगा, इलेक्ट्रिसिटी पास होगी यानी इलेक्ट्रोलाइटिक सेल में होगा ये, तो ये कहाँ होगा, इलेक्ट्रोलाइटिक सेल में होगा, इलेक्ट्रोलाइटिक सेल में ये प्रोसेस होगी जो हमने पढ़ी थी पहले भी, ठीक है। तो ये आपका REDUCTION फिनिश हो गया। तो REDUCTION में किसी को कोई भी question, any question in REDUCTION बताओ। स्टेप फर्स्ट में हमने क्या पढ़ा था, स्टेप फर्स्ट में पढ़ा था क्रशिंग एंड ग्राइंडिंग। पहले हमने क्रश करो फिर ग्राइंड कर दो, ठीक है। तो पहला स्टेप हमने कंप्लीट किया था जिसमें पाउडर फॉर्म में आ गया था। स्टेप फर्स्ट सेकंड में हमने क्या किया था, कंसंट्रेटेड में लाने के लिए चार मेथड यूज किए थे, gravity separation, magnetic separation, froth flotation process और लीचिंग। कंसंट्रेशन में ले आए थे हम। स्टेप थर्ड में क्या किया था, कंसंट्रेशन से हमने क्या किया था, उसे मेटल ऑक्साइड में चेंज किया था। इसके लिए हमने दो मेथड यूज किए थे, एक है कैल्सिनेशन और दूसरा था रोस्टिंग, ठीक है, R O A S T I N G, roasting. अब मेटल ऑक्साइड के बाद हमने क्या किया, स्टेप फोर में पहुँच गए। स्टेप फोर में, स्टेप फोर में क्या किया था, जो मेटल ऑक्साइड है, मेटल ऑक्साइड से किसमें चेंज करना है, उसे CRUDE METAL में, ठीक है। तो CRUDE METAL में चेंज करने के लिए हमने REDUCTION करना था। तो REDUCTION करने के लिए हमने बहुत सारे मेथड यूज किए थे इसमें। देखो REDUCTION करने के लिए एक है स्मेल्टिंग यूज किया था, इसी में थर्माइट प्रोसेस भी आ जाता है, थर्माइट प्रोसेस, हाइड्रोमेटलर्जी यूज की थी, हाइड्रोमेटलर्जी हो गई, और फिर, अ, पायरोमेटलर्जी हो गई, और ऑटो REDUCTION हो गया जिसमें अपने आप REDUCTION होता है, और इलेक्ट्रोलाइटिक REDUCTION हो गया। तो ये स्टेप हमने यहाँ तक कंप्लीट कर लिए, ठीक है। यहाँ तक में किसी को कोई प्रॉब्लम, एनी प्रॉब्लम और एनी टॉपिक में बताओ, मैंने आपको सारे टॉपिक भी बता दिए। कोई भी टॉपिक में आपको प्रॉब्लम?
Okay, लो, वेरी गुड।
Sir auto reduction बता दो एक बार।
है सुमित?
ऑटो रिडक्शन बता दो एक बार।
ऑटो रिडक्शन में देखो क्या होता है, एक मिनट टाइम खत्म हो गया है, रिज्वाइन कर लो सेम आईडी पे।